स्वागत है आप सभी को हमारे चैनल में। आज मैं कुछ नया लेकर के आई हूँ। तो देखिए, ये मैंने लिया है एक कप होल्डर। तो जिसे आप इसमें चाय अगर पीजिएगा और ये इस तरह का पट्टी लगा रहेगा तो आपके हाथ उतने ही जलेंगे। तो इसलिए मैंने आज एक नया चीज़ लेके आई हूँ। इसे आप लोग देखिए और बनाइए। आप इसे छोटा कप के लिए भी बना सकते हैं। मैंने इसे बड़ा कप में बना करके दिखा रही हूँ, जिसके लिए मैंने ये ब्लू कलर का लिया है ऊन। और इसे कैसे बनाती हूँ, सो हमारा आप वीडियो ध्यान से देखें। इसको बनाने के लिए मुझे इतना नाप लेना है, चाहे तो आप चैन से ले लीजिए या इंची टेप से ले लीजिए। तो मैं चैन बना करके इसका नाप बताती हूँ। तो आप देख सकते हैं मैंने क्या किया है। तो ये बारह चैन ली हूँ यहाँ से यहाँ तक, और ये टोटल पूरा यहाँ से बनेगा। तो मैं एक लाइन आपको बता बनाकर दिखा रही हूँ। इसका फर्स्ट राउंड में मैं डबल क्रोशिया जितने भी चेन है उसमें डबल क्रोशिया बना दूंगी। आप चाहे तो फर्स्ट राउंड में डबल क्रोशिया ही बनाइएगा और सेकंड राउंड से आप इसमें डिज़ाइन डाल दीजिएगा, बहुत ही सुंदर लगेगा। तो ये मेरा पहला राउंड समाप्त हो गया। अब मैं क्या करूँगी, दो चेन दे करके टर्न करूँगी और टर्न करने के बाद ये पहला छोड़ करके दूसरे में डबल क्रोशिया स्टार्ट कर दूंगी। तो मैं सिंपल ही बना रही हूँ। ये हमारा बन रहा है कप का होल्डर। तो आप देखिएगा ध्यान से, बहुत ही काम आने वाली है ये। और लास्ट का जो बचा है उसको भी मैं इसमें डाल करके बना दूंगी। फिर दो चेन देकर इसे टर्न करके ये पहला छोड़ के दूसरे में बनाऊंगी। तो तकरीबन ये मुझे थोड़ा लंबा बनाना पड़ेगा और मैं दिखाती हूँ आपको कितना लंबा बनाना है। तो ये देखिए मैंने इतने बना लिए हैं। तो शुरू से तो मैंने थोड़ा सिंपल ही दिया डबल क्रोशिया, लेकिन थोड़ा बीच में आकर के मैंने इस तरह का पैटर्न कर दिए हैं। और ये पैटर्न इस तरह बना है। दो चेन देने के बाद इसको देखिए एक बार लेंगे धागा और ऐसे करके और इसको पहले इसको निकालेंगे, फिर तीन का दो करेंगे, दो का एक करेंगे। तो इस तरह से एक चेन दे के, या तो आप दोबारा इसमें इसमें लपेट लीजिए धागा और इस तरह करके एक बार ऐसे निकालिए, फिर एक बार निकालिए, फिर इस तरह, तो कुछ हमारे फंदे बड़े हो जाएंगे और देखने में बहुत ही सुंदर लगेंगे। तो ये पैटर्न मैं इसी तरह बना दूंगी।
तो देखिए, तकरीबन ये हमारा बन के तैयार हो गया। अब मैं इसको क्या करूँगी, इसके अंदर डालूँगी और इस तरह से बना दूँगी। या तो मैं इसके सेंटर में एक बटन लगा दूँ, या नहीं तो आप ऐसे ही दोनों को पकड़ के ज्वाइंट कर दीजिए। तो दिखाती हूँ। तो देखिए, मैं इस तरह से इसको ज्वाइंट कर दूँगी, इस तरह से लेके। जैसे ऐसे लेंगे तो पता भी नहीं चलेगा हमारा ज्वाइंट है। नहीं तो आप बटन से भी आप इसको होल्ड कर सकते हैं। इस तरह से देखिए,
और मैं सोचता हूँ कि जो मुझे काम करने का अवसर मिला उसमें पूरे टीम राजस्थान से हमने मिलकर राजस्थान से कांग्रेस की सरकार को हटाने के भाजपा को लाना ये पूरे प्रदेश की पूरी कार्यकर्ता
ये इस तरह से। तो ये हमारा बनके लगभग में इस तरह और इसको कट कर दूँगी। तो इस तरह से हमारा एक बन करके तैयार हो जाएगा दोस्तों। तो जैसे हम चाय डालते हैं, आप तो चाय जब मान लीजिए गर्म रहेगा तो हम इसको ऐसे ऐसे भी लेके पी सकते हैं तो हमारा हाथ गर्म नहीं होगा।
निश्चित रूप से उनके
ठीक है? तो इसे ज़रूर बनाइए और आप चाहे तो इसे छोटे कप के लिए भी बना सकते हैं इस तरह का, और अपने पसंद के हिसाब से ही कलर चूज़ कर सकते हैं। और इसे ज़रूर आप बनाइए, ये बहुत ही अच्छा है। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, और इसको ज़रूर आप लोग लाइक कीजिएगा। धन्यवाद।